एक बार की बात है, एक हरे भरे जंगल में कई जानवर रहते थे, जिनमें कछुआ टॉमी और खरगोश हनी भी शामिल थे। हनी अपने तेज दौड़ने के लिए प्रसिद्ध था, जबकि टॉमी एक शांत और धीरे धीरे चलने वाला कछुआ था। हनी हमेशा टॉमी का मजाक उड़ाता था, कहता था, तुम्हारी चाल तो इतनी धीमी है कि अगर हम दौड़ लगाएंगे तो तुम कभी जीत नहीं पाओगे। एक दिन टॉमी ने हनी की बातों से तंग आकर कहा, अगर तुम इतने ही तेज हो तो चलो दौड़ लगाते हैं, देखेंगे कौन जीतता है। हनी हंसते हुए मान गया, उसे यकीन था कि वह आसानी से जीत जाएगा। जंगल के सभी जानवर इस रोमांचक दौड़ को देखने के लिए इकट्ठा हुए। दौड़ शुरू हुई और हनी बिजली की गति से दौड़ पड़ा। टॉमी धीरे धीरे अपनी धीमी चाल में आगे बढ़ने लगा, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। वह निरंतर और स्थिर रूप से चलता रहा, बिना रुके। कुछ देर बाद हनी ने देखा कि टॉमी बहुत पीछे रह गया है। उसने सोचा, मैं तो बहुत आगे हूँ, टॉमी तो अभी तक मुझसे कोसों दूर है। क्यों न थोड़ी देर आराम कर लूं? हनी एक पेड़ के नीचे आराम करने बैठ गया और जल्द ही सो गया। इस बीच टॉमी अपनी धीमी चाल में लेकिन लगातार चलता रहा। उसे मालूम था कि अगर वह ठहरेगा नहीं और धैर्य से चलता रहेगा तो वह लक्ष्य तक पहुंच सकता है। समय बीतता गया और टॉमी हनी के सोने की जगह तक पहुंच गया। उसने हनी को सोते हुए देखा, लेकिन वह बिना रुके आगे बढ़ता रहा। जब हनी की नींद खुली तो उसने देखा कि टॉमी लगभग जीत की रेखा के पास पहुंच चुका है। वह घबरा गया और जितना तेज हो सके दौड़ा, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। टॉमी ने दौड़ जीत ली थी। जंगल के सभी जानवरों ने टॉमी की जीत पर तालियां बजाईं। टॉमी ने हनी को सिखाया कि तेज होना ही सब कुछ नहीं है, बल्कि लगातार प्रयास और धैर्य से ही असली जीत हासिल होती है। हनी ने अपनी गलती मानी और टॉमी से माफी मांगी। दोनों अच्छे दोस्त बन गए और साथ मिलकर मस्ती करने लगे। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि धैर्य, संयम और निरंतर प्रयास से हम अपने लक्ष्य तक पहुंच सकते हैं, चाहे हमारी गति धीमी ही क्यों न हो। तेजी और जल्दबाजी से हमेशा जीत नहीं मिलती, बल्कि सही दिशा में स्थिर रहकर चलने से सफलता मिलती है।